पाकिस्तान के पंजाब प्रांथ में एक मिनी बस में टकर लगने के बाद एक वैन से गैस सिलंडर फटने से हुए विस्वोट में कम से कम दस लोगों की मौत होने की सूचना है जीयो न्यूज के अनुसार घटना रवीबार को गुझरा वाला में हुई प्रात्मीक जांच में अधिकारियों को पता लगा है कि वैन यत्रियों को लेकर रावल पिंडी से गुझरा वाला जा रही थी वैन को एक मिनी ट्रक ने टकर मार दे थी जिसमें वैन में पीछे की और लगा सिलंडर फट गया हासे में 10 लोग मारे गए खबर के अनुसार हासे में 6 अन्य लोग भी गंभी रूप से घायल हो गए